डाक्टर ब्रेंदर आपका स्वागत करता हूँ ब्रेंदर अर्वेजा चाइनल पर मैं आपको आज अलास अलास एक रोग है और इसके बारे में आपको पर्चे और चिकित्सा पतला रहा हूँ जिवा के तल भाग में कर्फ और रत जनेत गंभीर सोत होयाता है तो इसे अलास कहते हैं यानि अलास रोग कहते हैं या सोथ जब बढ़ जाने पर जिववा को एक जगा रोक देता है या जो है सोथ बढ़ने पर जिववा को रोक देता है जगा और रोकने के बाद जीव जो है इधर उधर नहीं हिल पाता है और पात हो जाता है और जैसे जीव का जकर जाना लाला सरा होना मने मुझे हमेशा लार की तरह गिरते रहना और जल्दी पाक हो जाना यानि जखम बन जाना और जब पाक हो जाता है तो बिक्रित हो जाता है उसे मांस को भी काटने लगता है मांस भी काटने लगता है और यह जो है तिप्रगती से पाक होता है तिप्रगती से मुह में जिबुआ पर यह जो है तिप्रगती से रोग बाता है और यह रोग जो है आपको अलास रोग जो है त्री दोसज है बात पीत कफ इसमें तीनों दो जो है दूस होते हैं और इससे जिवुआ पर यह जो है अलाव रोग का उत्पत्ती होता है यह ब्याधी पतक है और हमारे मर्जियों ने इसे अगुद जैसा रोग से इसका उले किया है जीव में आपको यह रोग होता है और जीव जो है घिलता डोलता नहीं है वह जो है किसी तरह का जब यह रोग होता है तो विग्रित जब होता है जिवुआ तो रस का ज्याद जो है समाप्त हो जाता है कि वा भोजन का स्वाद गएसा है स्वाद का उसे पता नहीं चलता है और इसका लोग हो जाता है और वह जो है घ्यंकर रोग से फिडित हो जाता है और रोगी जो है इसे परतान हो जाता है और यह रोग जो है आपको आरवेद के प्राचीन गरंथ में अलास रोग का उलेख है हमारे महर्शियों ने किया है यह जो है हमारे महर्शियों ने इसको घातक बिमारी पतलाया है और इसको जो है और बूद से इसकी तुन्ना किया है हमारे महर्शियों ने और यह रोग जो है बहुत धातक है और बरबर जो है सरा होते रहता है मुझ से लार की तरह तपकते रहता है और मांस को भी काटने लगता है मेरे जीब पर होने के बाद अगल बगल भी मांस को भी यह जो है दिशर्व करता है और मुझ जो है भी लास जब यह रोग बढ़ जाता है तो मुझ जो है जकरने लगता है और वह जो द्रिक्ति रोगी जो है उचारब सही नहीं कर पाता है बोल नहीं पाता है जीब जो है ला रहा हूं वीडंग ले लिए, रॉसावत ले लिए और पिपली थीनो बराबर मात्रा में लेकर इसको क्वाध बना कर पीने से आपको मुख के अंदर रखतिमा है या दा है, पीड़ा है, शोत है इसको आपको समाप कर देता है और यह अउजदी जो है वीडंग जो है और पिपली यह तीनों आपको आउसदी मिल जाएगा और तीनों आउसदी लेकर आप उसको प्वात बना लें प्वात बनाने के बाद उसको गंडूश करे यानि गलगला करे या मुह में रखकर फुला करे और कुछ देरी तक करे इससे मुँँ का रख्तिमा मैं लाल रंग का पीड़ा हो गया है या सोथ है तो सभी को नास करता है और तीनों अवजदी को आपकी स्कील पर ठेक कर उतार लिजे और इसको क्वाद बनाके गंडूस कीजिए गंडूस करने से आपको इरोग जो है समाप्त हो जाता है और इस वीडियो देखने के लिए मैं आपको धनबात तेरा हूं वीडियो को लाइप यह जरूर करें जया धनमंत्री जयर आरगेटर